हेलो स्टूडेंट्स, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो स्टूडेंट्स, क्लास 11th Hornbill book की पोएम नंबर 4 है Childhood, और आज हम इसका एक लॉन्ग Question और Answer को कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स हम अपने Question को, और ये Question जो है आपसे 4 या 5 मार्क्स में पूछा जा सकता है। तो Question है, is independent thinking a step towards adulthood, कि क्या अपनी खुद की एक स्वतंत्र सोच रखना एक स्टेप होता है हमारा वयस्कता की ओर, यानी कि ये एक स्टेप होता है कि अब हम बड़े हो रहे हैं। If yes then how, अगर हाँ तो फिर कैसे। Explain with reference to the poem Childhood. अपने आंसर को आपने एक्सप्लेन करना है स्टूडेंट्स Childhood जो पोएम है इसके रेफरेंस पर। तो आंसर है, of course independent thinking is a step towards adulthood, कि हाँ बिल्कुल ठीक बात है कि जैसे ही हम अपना स्वतंत्र रूप से सोचना शुरू कर देते हैं, हमारी अपनी खुद की एक सोच हो जाती है, तो ये हमारा एक स्टेप होता है एडल्टहुड की तरफ कि अब हम बड़े हो रहे हैं। A child can not take important decisions of his life. एक छोटा बच्चा जो होता है वो अपने इंपॉर्टेंट डिसीजंस अपनी लाइफ के बिल्कुल भी नहीं ले सकता। ही ऑलवेज नीड्स एल्डर, उसे हमेशा बड़े लोगों की ज़रूरत होती है। The child does not know the difference between fictions and reality. अब जो छोटा सा बच्चा होता है उसे बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं पता होता कि कल्पना क्या है और रियलिटी क्या है। And mostly he is lost in the world of fantasy. और अक्सर छोटे बच्चे जो होते हैं काल्पनिक दुनियाओं में खो जाया करते हैं, यानी कि जो उनको काल्पनिक चीज़ें होती हैं तभी वो उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं बहुत ज़्यादा। और यही कारण है कि छोटे-छोटे बच्चे जो होते हैं, जितने भी हमारे कॉमिक हीरोज़ होते हैं या हमारे कार्टून्स के करेक्टर होते हैं, इनके साथ बड़ी जल्दी से अटैच हो जाते हैं, क्योंकि वो कल्पनाओं में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। उन्हें सच्चाई और कल्पना के बारे में नहीं पता होता। The child is influenced by the thinking of others. अब जो एक बच्चे होते हैं वो हमेशा दूसरों की थिंकिंग पर अपनी लाइफ को आगे बढ़ाते हैं, उनकी अपनी खुद की सोच नहीं होती। He does not have any personality of his own. और उनके पास अपनी खुद की कोई व्यक्तित्व नहीं होता, खुद की कोई पर्सनैलिटी नहीं होती, खुद की कोई सोच नहीं होती। वो अपनी छोटी-छोटी ज़रूरत पर भी दूसरे लोगों पर डिपेंडेंट होते हैं। When we grow up our independent thinking becomes our personality. और जैसे ही हम बड़े होते हैं तो हमारी जो स्वतंत्र सोच होती है वो हमारे व्यक्तित्व का एक हिस्सा बन जाती है। Our personality becomes what we thinks. और हमारी पर्सनैलिटी क्या बनती है, हमारा व्यक्तित्व क्या बनता है स्टूडेंट्स, कि हम क्या सोचते हैं, कैसा सोचते हैं। अगर हम अच्छा सोचेंगे तो हमारा व्यक्तित्व जो है एक अच्छे व्यक्ति के रूप में जाना जाएगा, और अगर हम बुरी चीज़ों को ग्रहण करते हैं तो हम एक बुरे व्यक्ति के रूप में जाने जाएंगे।
Our independent thinking saves us from many evil spread in the society. और हमारी जो इंडिपेंडेंट थिंकिंग होती है ये हमें बचाती है कि जो सोसाइटी में बहुत ज़्यादा बुराइयां बिखरी हुई हैं, तो ये सोसाइटी में हमारी जो इंडिपेंडेंट थिंकिंग है वही हमें इन बुराइयों से बचाने का काम करती है। यानी कि हम अपनी सोच से ही डिसाइड करेंगे कि हमारे लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा है। तो कोई भी इंसान अपनी सोच से ही किसी बुराई को ग्रहण करता है या किसी अच्छाई को अपने व्यक्तित्व में शामिल करता है। If we want to become a good person then we have to improve our thinking. अगर हमें एक अच्छा व्यक्ति बनना है तो हमें अपनी थिंकिंग को भी इम्प्रूव करना पड़ेगा, उसका विकास हमें करना पड़ेगा। Because this is how our personality develops and we are known as good और bad persons in the society. क्योंकि ये हमारी जो पर्सनैलिटी होती है ये डेवलप ही होती है हमारे एक इंडिपेंडेंट सोच के ऊपर, और यही डिसाइड करती है कि हम एक अच्छे इंसान के रूप में जाने जाएंगे या बुरे इंसान के रूप में जाने जाएंगे। तो ये बात बिल्कुल ठीक है कि एक जब जैसे ही हम अपना इंडिपेंडेंट थिंकिंग रखना शुरू कर देते हैं तो हम एक एडल्ट्स हुड की तरफ अपने कदम को बढ़ा देते हैं, यानी कि हमारी गिनती बड़े लोगों में होनी शुरू हो जाती है। उस वक्त हम अपनी बुराइयों का दोष किसी दूसरे पर नहीं दे सकते, उसका खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी अपनी होती है। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारा आंसर। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूएबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.